Welcome to my channel SK KNOWLEDGE CLASS. आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे प्रश्नावली 8.2 किट के मान ज्ञात कीजिए। तो चलिए हम कॉपी पर सब बारीकी बारीकी से सब सवाल को हल करते हैं। इसमें पांच सवाल है, पांचों को हल करते हैं। देखिए क्वेश्चन उतार लिए हैं। इसमें देखिए कि त्रिकोणमितीय अनुपात सारणी पहले आपको देखना होगा किताब में। देखिए अगर आप ये निकालने नहीं जानते हैं तो हम निकालने के लिए बता दिए हैं पहले वीडियो में, डिस्क्रिप्शन में लिंक है जाके। तो यहाँ देखिए कह रहा है कि साइन साठ डिग्री, तो यहाँ है साइन साठ डिग्री कितना है रूट तीन बटे दो, रूट तीन बटे दो गुना, आप किताब में से देख देख के त्रिकोणमितीय अनुपात सारणी को इसमें लिख लेना है, ठीक ना। उसके बाद कोस तीस का, कोस तीस का होता है रूट तीन बटे दो प्लस साइन तीस, साइन तीस का मान होता है एक बटे दो गुना कोस साठ, कोस साठ का होता है एक बटे दो, रूट तीन रूट तीन तीन, दो दूनी चार प्लस एक गुना एक, एक दो दूनी चार, चार चार का लघुत्तम चार हो जाएगा, ये हो जाएगा तीन प्लस एक यानी कि चार बटे चार, एक बार में कट जाएगा, इसका आंसर एक हो गया। अब चलिए दूसरा सवाल लेते हैं। दूसरा सवाल है टू टेन स्क्वायर पैंतालीस डिग्री प्लस कोस स्क्वायर तीस डिग्री माइनस साइन स्क्वायर साठ डिग्री। तो टू इंटू टेन पैंतालीस, टेन पैंतालीस का मान होता है एक, इस पे स्क्वायर है तो स्क्वायर देते जाना है, ठीक, प्लस कोस स्क्वायर तीस डिग्री, कोस तीस, कोस तीस का मान होता है रूट तीन बटे दो, स्क्वायर है तो स्क्वायर देते जाना है, घटा साइन साठ, साइन साठ का होता है रूट तीन बटे दो, स्क्वायर है तो स्क्वायर दे देना है, ठीक। तो हो जाएगा दो, एक का स्क्वायर एक प्लस रूट तीन का स्क्वायर तीन है, दो का स्क्वायर चार माइनस रूट तीन का स्क्वायर तीन है, दो का स्क्वायर चार। देखिए माइनस प्लस कट गया, क्या बचा दो एक का दो, ये आंसर हो गया। चलिए नेक्स्ट सवाल की ओर। तीसरा सवाल है कोस पैंतालीस डिग्री बटे सेक तीस डिग्री प्लस कोसेक तीस डिग्री। तो हल करते हैं। कोस पैंतालीस, कोस पैंतालीस का मान होता है वन बटे रूट दो, ये पूरे के बटे हैं। सेक तीस, सेक तीस का होता है दो बटे रूट तीन प्लस कोसेक तीस, कोसेक तीस का होता है दो, तो ये हो जाएगा एक बटे रूट दो बटे यहाँ रूट तीन लघुत्तम आ जाएगा, तो ये हो जाएगा दो प्लस दो रूट तीन, जिसके बटे में नहीं रहता है कुछ तो गुना हो जाता है, ठीक। अब देखिए वन बटे रूट दो गुना में लाएंगे तो रूट तीन ऊपर चले जाएगा, बटे ई बटे में आ जाएगा दो प्लस दो रूट तीन, ठीक। तो रूट तीन गुना रू एक, तो रूट तीन बटे रूट दो से गुना हो जाएगा दो प्लस दो रूट तीन, ठीक। जब इसको गुना करेंगे तो रूट तीन बटे दो गुना रूट दो, दो रूट दो प्लस दो और रूट तीन गुना दो रूट छः, या इसको लिख सकते हैं रूट तीन बटे दो कॉमन ले लेंगे तो बचेगा रूट दो प्लस रूट छः। या तो आंसर यहाँ होगा या आंसर यहाँ होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की चौथा क्वेश्चन है साइन तीस डिग्री प्लस टेन पैंतालीस डिग्री घटा कोसेक साठ डिग्री बटे सेक तीस डिग्री प्लस कोस साठ डिग्री माइनस कोट पैंतालीस डिग्री। तो साइन तीस, साइन तीस का होता है एक बटे दो प्लस टेन पैंतालीस, टेन पैंतालीस का होता है वन माइनस कोसेक साठ, कोसेक साठ का होता है दो बटे रूट तीन बटे सेक तीस, सेक तीस का होता है दो बटे रूट तीन प्लस कोस साठ, कोस साठ का होता है वन बटे दो घटा कोट पैंतालीस, कोट पैंतालीस का होता है वन। अब ऊपर वाला का लघुत्तम लेंगे तो ये आ जाएगा दो रूट तीन, दो से भाग दे देंगे तो कट जाएगा रूट तीन गुना एक, रूट तीन प्लस इसके बटे में कुछ एक है तो पूरे गुना हो जाएगा दो रूट तीन माइनस रूट तीन से भाग देंगे कट जाएगा दो दूनी चार बटे यहाँ भी दो रूट तीन लघुत्तम आ जाएगा, इसमें भी रूट तीन से भाग देंगे कट जाएगा दो दूनी चार प्लस दो से भाग देंगे दो कट जाएगा रूट तीन माइनस गुना हो जाएगा दो रूट तीन, निचल का दो रूट तीन दो रूट तीन कट गया, बचा ऊपर रूट तीन प्लस दो रूट तीन माइनस चार बटे नीचे में बचा चार प्लस रूट तीन माइनस दो रूट तीन। अब क्या करना है, देखिए रूट यहाँ नहीं कुछ तो एक है, एक रूट तीन और प्लस दो रूट तीन क्या हो जाएगा तीन रूट तीन घाटा चार बटे चार। यहाँ देखिए नहीं कुछ तो एक रूट तीन है तो यहाँ दो रूट तीन है तो एक में से दो घट जाएगा माइनस रूट तीन हो गया, आंसर हो गया। अगर यहाँ आंसर नहीं होगा तो आप परिमेयकरण कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट सवाल की पांचवा क्वेश्चन है पाँच कोस स्क्वायर साठ डिग्री प्लस चार सेक स्क्वायर तीस डिग्री माइनस टेन स्क्वायर पैंतालीस डिग्री बटे साइन स्क्वायर तीस डिग्री प्लस कोस स्क्वायर तीस डिग्री। पाँच कोस स्क्वायर साठ डिग्री, तो कोस साठ का मान होता है एक बटे दो, स्क्वायर है तो स्क्वायर लगा देना है, प्लस चार सेक स्क्वायर तीस डिग्री, सेक तीस का मान होता है दो बटे रूट तीन, स्क्वायर है तो स्क्वायर लगा देना है, घटा टेन स्क्वायर पैंतालीस, टेन पैंतालीस का मान वन, स्क्वायर है तो स्क्वायर लगा देना है, बटे साइन तीस का मान होता है एक बटे दो, स्क्वायर है तो स्क्वायर लगा देंगे, प्लस कोस तीस का मान होता है रूट तीन बटे दो, स्क्वायर है तो स्क्वायर लगा देना है। अब देखिए पाँच गुना एक का स्क्वायर एक, दो का स्क्वायर चार, प्लस चार गुना दो का स्क्वायर चार बटे रूट तीन का स्क्वायर तीन माइनस एक का स्क्वायर एक बटे एक का स्क्वायर एक, दो का स्क्वायर चार प्लस रूट तीन का स्क्वायर तीन, दो का स्क्वायर चार। अभी हो जाएगा पाँच एका पाँच बटे चार प्लस चार चौके सोलह बटे तीन घटा एक बटे एक बटे चार प्लस तीन बटे चार। ऊपर वाला का लघुत्तम लेंगे चार तिया बारह लघुत्तम आ जाएगा, चार से भाग देंगे तीन, पाँच तिया पंद्रह प्लस तीन से भाग देंगे चार, ये चार सोलह चौके चौंसठ घटा बारह एका बारह बटे चार चार का लघुत्तम चार, ये सीधा हो जाएगा वन प्लस थ्री। अभी हो जाएगा पंद्रह और चौंसठ दोनों प्लस में जोड़ देंगे तो पाँच चार नौ छः एक सात घटा बारह बटे बारह बटे तीन एक चार बटे, ये तो एक बार में कट जाएगा तो बचा क्या, उनासी में बारह घटाएंगे तो बच जाएगा सड़सठ बटे बारह, ये तो एक बार में कटिया गया, यानी कि सड़सठ बटे बारह आंसर हो गया। इस तरीका से आपको बनाना। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लो और घंटी को दबा के ऑल कर दें।